सत्रह जनवरी 2023 को शनिदेव कुंभ राशि में गोचर करेंगे, अर्थात मकर राशि से वे कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। इसका परिणाम बारह राशियों में से मिथुन राशि पर भी बहुत अच्छा पड़ेगा। मिथुन राशि पर गत ढाई वर्षों से जो Dhaiyya शनिदेव की चल रही थी, वह Dhaiyya उतर जाएगी। इसका मतलब यह हुआ कि मिथुन राशि के जातक यदि किसी भी वजह से संकट में थे, आर्थिक, शारीरिक, मानसिक, व्यापारिक, पारिवारिक या अन्य कोई भी कारण से, तो अब उनके वे संकट दूर हो जाएंगे और उनकी Dhaiyya समाप्त हो रही है सत्रह जनवरी से। लेकिन एक बात को आप ध्यान रखें कि सत्रह जनवरी को जब शनिदेव कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो मिथुन राशि वालों के लिए नवम भाव अर्थात धर्म के भाव में कुंभ राशि रहेगी, अर्थात शनिदेव रहेंगे। इसलिए आने वाले ढाई वर्षों में भी उन्हें यह सावधानी रखनी है कि वह धर्म के रास्ते पर चलते रहे, ताकि उन्हें पारिवारिक, सांसारिक, सामाजिक, व्यापारिक आदि प्रतिष्ठा मिलती रहे और साथ ही साथ उनका जीवन सुखमय तरीके से बीतता रहे। उन्हें नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, मंगलवार शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए, प्रत्येक सोमवार को महादेव जी के, शिव जी के मंदिर में जाकर शिवलिंग को जलाभिषेक करना चाहिए, पीपल की पूजा करनी चाहिए आदि आदि। आपके सुखद भविष्य की मैं कामना करता हूँ। जय श्री कृष्णा।